नमस्कार, महिंद्रा ने पिछले ही साल अपनी popular off roader SUV Mahindra Thar को लॉन्च किया था। लॉन्च होने से बाद ही इस गाड़ी ने धूम मचा दी थी। ये बहुत सौ की ड्रीम कार बन चुकी है, लेकिन इस गाड़ी के pricing ज़्यादा होने से और वेटिंग पीरियड बहुत ज़्यादा होने से कई कई राज्यों में इस कार का वेटिंग पीरियड एक साल से भी ज़्यादा हो चुका है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए महिंद्रा इसके नए बेस वेरिएंट पर काम कर रहा है। मौजूदा थार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, एक 2.0 लीटर फोर cylinder petrol engine और एक 2.2 लीटर फोर cylinder diesel engine. लेकिन नए बेस वेरिएंट में आपको 1.5 लीटर पेट्रोल और 1.5 लीटर डीजल इंजन का ऑप्शन मिल सकता है। इस वेरिएंट में आप फोर बाय फोर मैंडेटरी नहीं मिलेगा, इस वेरिएंट में आपको सिर्फ रियर व्हील ड्राइव मिलेगा। अगर बात करें इस वेरिएंट के pricing की तो ये वेरिएंट मौजूदा कार से सस्ता होगा। सूत्रों की माने तो महिंद्रा इस कार के डायमेंशंस में भी बदलाव कर सकता है, जिसमें आपको मौजूदा मॉडल से छोटे टायर मिल सकते हैं। इसमें आपको सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिल सकता है, इसमें शायद ऑटोमेटिक का ऑप्शन ना रहे। ये थार आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर ये थार लॉन्च होती है तो क्या इससे महिंद्रा थार की वैल्यूएशन पर कोई फ़र्क पड़ेगा? हाल फिलहाल महिंद्रा थार काफ़ी मस्कुलर और पावरफुल कार है, लेकिन अगर इस नए बेस वेरिएंट में जैसे कि 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन है, इनका पावर फिगर कैसा क्या होगा? अगर यही सेम इंजन इसी थार में इसी वजन और इसी डायमेंशंस के साथ फिट किया जाए तो ये अंडर पावर भी हो सकती है, जिससे महिंद्रा थार का पूरा मजा किरकिरा हो सकता है। और इसमें आपको फोर बाय फोर तो नहीं मिलेगा। लेकिन जिनकी महिंद्रा थार ड्रीम कार है और उनका इतना बजट नहीं है तो उनका ड्रीम इस वेरिएंट से पूरा हो सकता है। तो यही थे कुछ नए महिंद्रा थार के बारे में इंजन स्पेक्स और डिटेल्स। आपको नई महिंद्रा थार कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको video पसंद आया है तो video को आप लाइक कर सकते हैं। इसी तरह के और video देखने के लिए Ankit Dhakad चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.